हेलो दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Education Galaxy में। आज अपन बात करने वाले हैं English 100 marks का जो है प्रोज और पोएट्री से जो है जितने भी ऑथर हैं उनका जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुई और वो किस Country से बिलोंग करते हैं, ये सारे क्वेश्चन जो है इस वीडियो में करने वाले हैं। और यहाँ से जो है आपको 10 मार्क्स का क्वेश्चन, यहाँ से आपको 10 मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा, फिक्स है, यहाँ से फिक्स है कि आपको यहाँ से 10 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपको फर्स्ट 5 जो मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको डायरेक्ट पूछा जाएगा चैप्टर और उसके लेखक, जैसे इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर के लेखक जैसे महात्मा गांधी हैं, इस टाइप का जो है आपको मैच करने के लिए 5 मार्क्स का क्वेश्चन दिया जाएगा। उसके बाद है Born Aur Died, जन्म और मृत्यु से जो है आपको 3 मार्क्स का क्वेश्चन दिया जाएगा। उसके बाद जो है किस Country से बिलोंग करते हैं, यहाँ से आपको 2 मार्क्स का क्वेश्चन दिया जाता है। ये न्यू पैटर्न पर ये सारे जो है इस टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिया जाएगा। टोटल आपको यहाँ से 10 मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ से आपको मिलेगा एग्जाम में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन आप लोग अच्छी तरह से याद कर लीजिए। और अक्सर बच्चे जो है जन्म मृत्यु में जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए जो है सीक्वेंस में लाएं ताकि आप लोग को याद करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का जो फर्स्ट जो है चैप्टर जिसका नाम है इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, जिसके लेखक है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी का जन्म हुआ था 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। आपको डायरेक्ट अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी याद रखना है क्योंकि आप लोग ऑप्शन से वहाँ पर डायरेक्ट चूज कर लेंगे। तो उनका जन्म जो है, महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था, तो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को। मृत्यु हुई थी 1948 ईस्वी में। और इनकी जो है महात्मा गांधी जो है किस Country से बिलोंग करते हैं, तो इंडिया Country से बिलोंग करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इंडिया हो गया। अब है second chapter Bharat is my home, जिसके लेखक है डॉक्टर जाकिर हुसैन। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में और मृत्यु उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। ये जो है किस Country से बिलोंग करते हैं, तो ये इंडिया Country से बिलोंग करते हैं। तो भारत इज माय होम जिसके किसके द्वारा लिखा गया है, तो डॉक्टर जाकिर हुसैन के द्वारा लिखा गया। और डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म कब हुआ था, तो अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में। मृत्यु कब हुई, तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में मृत्यु हुई। और ये जो है किस Country से बिलोंग करते हैं, तो ये इंडिया Country से ये बिलोंग करते हैं। थर्ड चैप्टर का नाम है ए पिंच ऑफ स्नफ, जिसके लेखक है मनोहर मालगांवकर। मनोहर मालगांवकर का जन्म हुआ था 1913 ईस्वी में और मृत्यु हुई थी 2010 ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं, तो ये इंडिया Country से जो है मनोहर मालगांवकर बिलोंग करते हैं। तो ये पिंच ऑफ स्नफ के लेखक कौन हो गए, मनोहर मालगांवकर। उनका जन्म हुआ था 1913 ईस्वी में और मृत्यु कब हुई, तो 2010 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई।
हेलो दोस्तों यार, आज की इस वीडियो में एक बहुत ही अच्छा अर्निंग एप्लीकेशन लेकर आ गया हूँ जिसका नाम है Taxaal. दोस्तों अगर आप प्रेडिक्शन करने में माहिर होंगे तो दोस्तों इस एप्लीकेशन से आपका पैसा एक गुना नहीं, दो गुना नहीं, सीधे नौ गुना हो जाने वाला है। मतलब कि दोस्तों यार अगर आप इस एप्लीकेशन में केवल नौ रुपया भी इन्वेस्ट करते हैं, अगर आपका प्रेडिक्शन लेवल सही होता है तो अगर आप विन करते हैं तो सीधे आपका पैसा सीधे नौ गुना नब्बे हो जाएगा। अगर दोस्तों इस एप्लीकेशन में केवल एक लोग एक सौ अस्सी रुपये भी इन्वेस्ट करते हैं, अगर आपका प्रेडिक्शन लेवल सही होता है तो आपका जो प्राइस होगा अठारह सौ हो जाएगा, आप विन कर जाइएगा। तो, तो दोस्तों अगर आप प्रेडिक्शन करने में माहिर होंगे तो इस एप्लीकेशन में बहुत ही अच्छा रुपया कमा सकते हैं। और दोस्तों इस एप्लीकेशन में जाकर एक बार विनिंग लिस्ट को जरूर चेकआउट कीजिएगा। इस तरह से आप लोग को प्रेडिक्शन करने में आसानी होगी और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। तो जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और Download कीजिए।
थी। और ये जो किस Country से बिलोंग करते हैं, तो ये इंडिया Country से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब है फोर्थ चैप्टर का नाम है I have a dream. I have a dream के लेखक हैं Martin Luther King J R. J R का मतलब होता है जूनियर। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, इनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। और इस किस Country से ये जो बिलोंग करते हैं, तो ये अमेरिका से ये बिलोंग करते हैं। तो I have a dream के जो है लेखक कौन हो गए? मार्टिन लूथर किंग जूनियर हो गए। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में, मृत्यु कब हुई? तो उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इनका मृत्यु हुई थी। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? ये तो ये अमेरिका से ये बिलोंग करते हैं। फिफ्थ चैप्टर का नाम है ideas that have helped mankind. इसके लेखक हैं Bertrand Russell. Bertrand Russell, Bertrand Russell का जन्म कब हुआ था? तो अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। मृत्यु कब हुई? तो उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। और ये जो थे ये कहाँ से बिलोंग करते थे? ये ब्रिटिश से बिलोंग करते, जो कि यूनाइटेड किंगडम के अंदर आता है। ठीक है, तो ideas that have helped mankind is written by Bertrand Russell and Bertrand Russell was born 1872, died 1970 and Bertrand Russell belongs to British. ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो द आर्टिस्ट, द आर्टिस्ट के लेखक कौन होंगे? सिग्या हो गए। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, इनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। और ये जो किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये जापान से बिलोंग करते हैं। तो द आर्टिस्ट के लेखक कौन हो गए? सिग्या नोया हो गए। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, मृत्यु कब हुई? तो उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। और ये जो है किस Country से बिलोंग करते हैं? तो जापान Country से ये बिलोंग करते हैं। अब है a child is born. A child is born के लेखक हैं जर्मेन ग्रीर। तो ए चाइल्ड is born के लेखक कौन हो गए? जर्मेन ग्रीर हो गए। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में और ये इक्यासी बरस जो है ये जीवित रहे थे। मृत्यु नहीं मिला मेरे पास, देखो मृत्यु छोड़ दो, इस, इनका जन्म ही इम्पोर्टेंट है तो मृत्यु रहने दो। और ये इक्यासी बरस जो ये जिए थे। और ये जो है कहाँ से बिलोंग किए थे? तो ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग किए थे। तो ए चाइल्ड is born के लेखक कौन हो गए? जर्मेन ग्रीर हो गए। इनका जन्म जो है उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट, अब है how free is the press. How free is the press के लेखक कौन है? डोरोथी एल सायर से। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में, मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। और ये जो है कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, जो कि यूनाइटेड किंगडम के अंदर आता है। तो how free is the press के लेखक कौन होंगे? डोरोथी एल सायर्स हो गए। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में, मृत्यु कब हुई? तो उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, जो कि यूनाइटेड किंगडम के अंदर आता है। नेक्स्ट चैप्टर है the earth. The earth के लेखक हैं एच ई वेट्स। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में, मृत्यु कब हुई? तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। और ये जो है किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। कौन? एच ई वेट्स। तो the earth के लेखक कौन होंगे? एच ई वेट्स होंगे। इनका जन्म कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुआ था। इनकी मृत्यु कब हुई? तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है in sorry India through a traveller's eye, जिसके लेखक हो गए पियर एस बक। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में, मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते थे? ये चाइना से बिलोंग करते हैं। तो India through a traveller eyes की जो है लेखक जो है कौन है? पियर एस बक। इनका जन्म कब हुआ था? अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में। मृत्यु कब हुई? तो उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये चाइना से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर का नाम है a marriage proposal. A marriage proposal के जो लेखक है अंटोन चेखव हैं। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ साठ ईस्वी में, मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ चार ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो रसिया से ये बिलोंग करते हैं। तो मैरिज प्रपोजल के जो है लेखक कौन हो गए? अंटोन चेखव हो गए। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ साठ ईस्वी में, मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ चार ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये रसिया से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट, अब हो गया पोइट्री। पोइट्री से जितने भी लेखक हैं सेम उसी तरह आपको याद भी रखना है। जैसे sweetest love I do not गोई, इसके लेखक है जॉन डोने। इनका जन्म कब हुआ था? तो 1572 ईस्वी में। इनकी मृत्यु हुई थी 1631 ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते थे? तो ये लंदन से बिलोंग करते थे। ये भी आपको अच्छी तरह से याद रखना है। तो sweetest love I do not गोई के लेखक कौन हो गए? जॉन डोने हो गए। इनका जन्म कब हुआ था? तो 1572 ईस्वी में। मृत्यु कब हुई? तो 1631 ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये लंदन से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर का नाम है song of myself. Song of myself के लेखक कौन हो गए? वाल्ट विटमैन है। इनका जन्म हुआ था 1819 ईस्वी में, मृत्यु हुई थी अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये अमेरिका से बिलोंग करते हैं। तो सॉन्ग ऑफ my self के लेखक कौन हो गए? वाल्ट विटमैन हो गए। इनका जन्म हुआ था 1819 ईस्वी में, मृत्यु कब हुई? तो अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये अमेरिका से ये बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर का नाम है now the leaves are falling fast, जिसके लेखक हो गए डब्ल्यू एच ओडेन। इनका जन्म हुआ था 1907 ईस्वी में, मृत्यु हुई थी 1973 ईस्वी में। और ये जो है ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? न्यूयॉर्क, जो कि यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत अंतर्गत आता है। तो now the leaves are falling fast के लेखक कौन हो गए? डब्ल्यू एच ओडेन हो गए। इनका जन्म कब हुआ था? तो 1907 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। और इनकी मृत्यु कब हुई? तो 1973 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। और ये जो है कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो न्यूयॉर्क से बिलोंग करते हैं, जो कि यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत आता है। उसके बाद है टू एटुमन। टू एटुमन के लेखक कौन हो गए? जॉन किट्स। इनका जन्म कब हुआ था? तो सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। मृत्यु कब हुई? तो 1821 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। और ये कहाँ से बिलोंग करते थे? तो ये लंदन से बिलोंग करते हैं, जो कि यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत आता है। तो एटुमन के जो है लेखक कौन हो गए? जॉन किट्स। जन्म कब हुआ? तो सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में, मृत्यु 1821 ईस्वी में। और ये जो है किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये लंदन Country से बिलोंग करते हैं, जो कि यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट अब है एन एपिताप। एन एपिताप के जो लेखन है, लेखक कौन है? वाल्टर डिलामेर। और उनका जन्म कब हुआ था? तो अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में इनका जन्म, मृत्यु हुआ था उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। ये किस Country से बिलोंग करते थे? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। तो एन एपिताप के लेखक कौन हो गए? वाल्टर डिलामेर। और इनका जन्म कब हुआ था? अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। मृत्यु हुआ था कब? तो उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं।
नेक्स्ट चैप्टर का नाम है द सोल्जर. द सोल्जर के लेखक हुए रॉबर्ट ब्रॉक। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में, मृत्यु हुआ था 1915 ईस्वी में। और इस किस Country से बिलोंग करते हैं? तो इंग्लैंड से ये बिलोंग करते हैं। द सोल्जर के लेखक कौन हो गए? रॉबर्ट ब्रॉक हो गए। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में और इनकी मृत्यु हुई थी 1915 ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर का नाम क्या है? मैकविटी द मिस्ट्री कैट, जिसके लेखक हैं टी एस इलियट। इनका जन्म जो है कब हुआ? तो अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, मृत्यु हुआ था 1965 में। और एस टी एस टी लुइस यानी एस टी लुइस में जो है इनका जन्म हुआ था, ठीक है। एस टी लुइस में क्या हुआ था? इनका जन्म हुआ था और ये जो है यहीं से बिलोंग करते हैं, ठीक है। एस टी मतलब होता है सेंट लुइस, सेंट लुइस से ये बिलोंग करते हैं, जो कि यूनाइटेड स्टेट के अंतर्गत आता है। एस टी मतलब सेंट, यहाँ लिख देता हूँ, सेंट लुइस, सेंट लुइस में इनका जन्म हुआ था, जो कि यूनाइटेड किंगडम के, यूनाइटेड स्टेट के अंतर्गत आता है, ठीक है। उसके बाद है फायर हम। फायर हम के लेखक हैं के के एन दारूवाला। फायर हम के लेखक कौन हो गए? के के एन दारूवाला। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में और ये जो है इनका मृत्यु जो है तिरासी ईयर के बाद इनकी मृत्यु हुई थी। और ये किस Country से बिलोंग करते थे? तो ये इंडिया से बिलोंग करते हैं। तो फायर हम के लेखक कौन हो गए? के के एन दारूवाला। और इनका जन्म कब हुआ था? तो अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में और ये तिरासी वर्ष जो है ये जीवित रहे थे। उसके बाद जो इनकी मृत्यु हुई थी कहाँ पर? इंडिया में ही मृत्यु हुई थी। और ये किस देश से बिलोंग करते हैं? तो ये इंडिया से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट अब है स्नेक। स्नेक के जो लेखक हैं डी एच लॉरेंस हैं और इनका जन्म हुआ था अठारह सौ पचासी ईस्वी में, मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। तो स्नेक के लेखक कौन हो गए? डी एच लॉरेंस हो गए। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ पचासी ईस्वी में, मृत्यु कब हुई? तो उन्नीस सौ तीस ईस्वी में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। माई ग्रैंड मदर्स हाउस, जिसके लेखक कौन है? कमला दास। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में, मृत्यु हुई थी दो हज़ार नौ ईस्वी में। और ये किस देश से जो है Country से जो है बिलोंग करते हैं? तो ये इंडिया Country से बिलोंग करते हैं। तो माई ग्रैंड मदर्स हाउस के लेखक कौन होंगे? तो कमला दास हो गए। इनका जन्म कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में, मृत्यु दो हज़ार नौ में। और ये किस Country से बिलोंग करते हैं? तो इंडिया Country से ये बिलोंग करते हैं। और अगर आप लोग चाहते हैं इसका पीडीएफ तो आप लोग Telegram में जुड़ जाइए। जो जो बच्चे Telegram से नहीं जुड़े हैं, आप लोग Telegram कैसे Download किया जाता है नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वो वीडियो देख लीजिए कैसे जुड़ना है। और अगर आप लोग को डायरेक्ट प्ले स्टोर से आप लोग Telegram Download कीजिए और आपको सर्च करना है Education Galaxy, वहाँ पर आपको मेरा ग्रुप मिल जाएगा, वहाँ पर डायरेक्टली आप लोग वहाँ जुड़ जाइएगा, ठीक है। और जो जो बच्चे अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोग को प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जो जो बच्चे लाइक नहीं किए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। और ये हैं आज के क्विज़। देखो डेली Telegram पर क्विज़ होता है और उसमें से जो है बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए। और उसमें से जो है ये तीन टॉपर हैं जो कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, ठीक है। ये तीन टॉपर हैं जो कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.